हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और इजी स्नैक्स रेसिपीज़ की सीरीज़ में आज हम अपनी किचन में बनाएंगे मुंबई का famous street food veg sandwich. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए फिर जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमने चार ब्रेड की स्लाइसेस ली हैं, जिन पर हम लगाएंगे बटर। अब sandwich पर लगाने के लिए हम चटनी लेंगे। एक तो स्नैक स्पेशल ग्रीन चटनी, जिसे हमने घर पर ही बनाया है। यदि आप भी इसे बनाना चाहते हैं घर पर तो इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, उनका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसके अलावा एक प्याली में लेंगे टमाटो केचप, जिसमें ऐड करेंगे one teaspoon green chilli sauce. आप चाहें तो इसमें शेजवान सॉस भी ऐड कर सकते हैं, और यदि आपके पास चिली सॉस ना हो तो आप इसकी जगह कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो ब्रेड स्लाइसेस पर इस सॉस को लगाएंगे। अब बची हुई जो ब्रेड स्लाइसेस हैं दो, उन पर Green Snack Chutney लगाएंगे। इस तरह से चटनी को अच्छी तरह से चारों साइडों में लगा देंगे। दो स्लाइसेस पर टमाटो केचप वाला मिक्सचर और दो पर ग्रीन चटनी को हमने लगा दिया है। अब एक स्लाइस पर रखेंगे बॉइल्ड पोटैटो के स्लाइसेस। इस पर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा खाने वाला नमक, थोड़ी सी काली मिर्ची और टमाटो केचप वाले स्लाइस को इस तरह से इस पर रख देंगे। अब इसके ऊपर रखेंगे टमाटर के स्लाइसेस। इस पर भी थोड़ी सी काली मिर्ची और खाने वाला नमक स्प्रिंकल करेंगे। इसके ऊपर अब ग्रीन चटनी वाले स्लाइस को रख देंगे। अब इस पर रखेंगे टमाटो स्लाइसेस और साथ में बॉइल्ड पोटैटो स्लाइसेस और इस पर भी नमक और काली मिर्च को स्प्रिंकल कर देंगे। अब जो टमाटो केचप वाले मिक्सचर की स्लाइस है उसे इसके ऊपर उल्टा करके रख देंगे और इसके ऊपर लगाएंगे बटर।
सभी स्लाइसेस को इकट्ठा बनाए रखने के लिए, ताकि भूनते समय ये इधर उधर बिखरे नहीं और फिक्स रहें, इनके दो कोनों में दो टूथपिक लगाकर इन्हें फिक्स कर लेंगे। अब एक नॉनस्टिक तवे को गरम करेंगे और sandwich की जो बटर वाली साइड है उसको तवे पर इस तरह से रख देंगे और दूसरी साइड में भी बटर लगा देंगे। और इसे मीडियम हीट पर दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ब्रेड है वो एक साइड से भुन चुकी है, अब इसे पलट लेंगे और इस तरह से इसको भी इधर से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे, इस तरह से हल्का प्रेस करते हुए। sandwich को पलटकर हमने दोनों साइडों से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया है और अब करेंगे इसकी कटिंग। कटिंग स्टार्ट करेंगे सेंटर में से, ताकि जो इसकी फीलिंग है वो बाहर नहीं निकले। और लीजिए, तैयार है हमारा बढ़िया सा जंबो sandwich. अब जो हमने टूथपिक्स लगाई थी उनको निकाल देंगे और इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। लीजिए, तैयार है बढ़िया से जंबो स्टाइल sandwich, जो कि बहुत ही टेस्टी हैं और बनाने में देखिए कितने इजी हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? पसंद आई ना? और आसान भी है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और यदि अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को हमेशा की तरह प्रेस कर दें। Thank you.